हलो दोस्तो एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारी यूट्यू चैनल SK Study Point में आज जो हम डिसकस करेंगे वो रहेगा एक से हंड्रेड तक के स्क्वियर सेकिंड हो में आपको निकालना बता दूगा कि स्क्वियर किस तरीके से निकाले आते हैं बहुत सारी आपने वीडियो यूट्यूब पर देखेंगे मगर इस जैसी नहीं देखेंगे आखों आखों में आपको निकालना आजाएगा मात्र चंद सेकिंड हो में चलिए समयना का बात हुए स्टार्ट करते हैं मेरा देखें मैंने एक 100 रखा हुआ पहले यहां पर 100 क्यों रखा है मैं इसका भी एक रीजन बताने बाला हूँ मैं 100 तक की नंबरों को दो पाटों मात लेता हूँ 1 से 50 तक के नंबरों मात लेता हूँ दूसरा 51 से 100 तक के नंबरों मात लेता हूँ मैं इस तरीके से नंबरों बाट लेता हूँ अब मान लीजिए जो मैंने 51 से 100 तक के नंबर जो बाटे हैं इनको पहले ले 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 थे मान लीजिए मुझे चाहिए यहाँ पर 98 का square किसका square चाहिए 98 का square चाहिए कितने का 98 का बच्चा ध्यान रखना 98 का square चाहिए तो इसके लिए मैं करना क्या होँ देखिए यह हमारे पास का है 100 100 से 98 को देखना कितना कम है कितना कम है दो कम है दो ही तो कम है ना तो मैं 98 से 2 कम कर दूँगा तो क्या बच्चे का मेरे पास 96 और 2 का square क्या होता है 04 clear answer 96 को देखूँ अब यह 96 का देखें 96 कितना कम है 100 से 4 तो 4 इससे कम कर दीजे 92 और 4 का square क्या होता है 16 that is answer देखें बहुती simple है करना यह है कि पहली संख्या मेरे पास है कोई यह तो पहली संख्या 9 है दूसरी संख्या 3 है बिल्कुल नए exact अब देखें 93 को 100 से comparison करना है कितना कम है 7 कम है तो 7 इससे मैं minus कर दूँगा इस पूरी संख्या से 7 को minus करने वाला हूँ जब मैं 7 इससे minus करूँगा तो यह 86 बचेगा ठीक है अब मैं देखने वाला हूँ 7 का square क्या होता है 7 का square होता 49 that is answer इस तरीके से 51 से 100 तक किसी भी number का आप second में square निकाल सकते हैं अभी देख लेते हैं अभी मैं देख लेता हूँ अपने पास मैं लेता हूँ 99 99 का square लेता हूँ 99 का square कितना कम है 1 कम है तो 98 एक का और कम कर दिया 98 हो गया और 1 का square मैं देखुआ तो 0 1 that is answer अभी मैं देखता हूँ मैं कोई एक number बोले 95 95 का square लेता हूँ 95 देखे 5 कम है कितना कम है 5 तो 5 मैंने से minus किया 0 5 हो गया 5 का square होता है 25 yes that is answer तो इस तरीके से आप सारे की सारे square निकाल सकते हैं अब हम बात करते हैं 1 से 50 तक की देखे 2 2 पे आपको निकालना बता तका 1 से 50 का तो अभी मैं आपको चलता हूँ next page पर देखे 1 से 50 का के लिए 1 से 50 के लिए मैं क्या करूँगा 1 से 50 के लिए count करूँगा इसके उपर calculation चलेगी इसमें और count करूँगा इसके उपर 49 कितना कम है भाई एक कम है 50 से तो मैं एक इसमें से कम कर दूँगा कितना कम करूँगा एक कम कर दीजे कितना हुआ 24 और एक का square क्या होता है that is answer ठीक है अभी मैं ले लिजे 46 का square कितना कम है भाई 50 से 4 कम है 4 इसमें से मैनेस करिए 21 हो गया ठीक है 4 इसमें से मैनेस करिए 21 हो गया 4 का square देखा आपने यह answer हो गया 2 और में निकालना सीख सकते है या 2 और में 41 का square 41 9 कम है 9 कम है 9 तो 9 इसमें से मैनेस करिए 9 आप जब इसमें से मैनेस करेंगे तो आपकी value क्या मिलने वाली है आपको value मिलेगी यह value मिलेगी आपको 16 ठीक है 9 कम है और 9 का square क्या होता 81 that is answer तो इस तरीके से आप जो है second हो में square निकालना सीख सकते हैं और आप try करिए अपने घर पर square को निकालना और square निकालने के बाद आप मुझे बताईएगा क्या आपको आएं के नहीं अगर आपको नहीं आते हैं तो फिर मैं आपको इससे भी फैतर ट्रिक दूँगा और second हो में आपको square निकालना बताऊँगा एक से 100 तक के आज की वीडियो में इतना ही और इससे भी ज़्यादा interesting वीडियो देखने के लिए आप इरे चैनल को संस्क्राइब करिए लाइक करिए और सेयर करिए ओके धन्यवाद